हेलो दोस्तों, welcome to my channel. Yeh Rishtaa Kya Kehlaata Hai कि आने वाले एपिसोड के अपडेट लेकर आए हैं। उससे पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इधर हम देखते हैं कि नायरा नैतिक से कहती है कि पापा मुझे यह सारी चीज़ें चाहिए। तभी नैतिक कहता है कि ठीक है मैं कल ले आऊँगा। तभी नायरा कहती है कि नहीं पापा प्लीज़ मुझे अर्जेंट आज ही चाहिए। तभी नैतिक कहता है कि नायरा इतनी रात को कहाँ दुकान खुली होगी, यह कोई टाइम है बेटा। नायरा फिर नैतिक को मनाने की कोशिश करने लगती है कि प्लीज़ पापा, मेरे प्यारे पापा, मेरे अच्छे पापा, प्लीज़ ला दीजिए। तभी नैतिक कहता है कि ठीक है बस करो, मैं अभी जाता हूँ। और फिर नैतिक जाने लगता है। तभी गायू जो है वो सीढ़ी पर गिर जाती है। तभी नैतिक आता है और गायू को उठाता है और कहता है कि गायू तुम्हें ज़्यादा चोट लगी है, चलकर देखो। फिर नैतिक कहता है कि नहीं, मेरे ख्याल से तुम्हें डॉक्टर को ही दिखाना ठीक होगा क्योंकि तुम दोनों का कंपटीशन भी पास आ रहा है। फिर नैतिक गायू को डॉक्टर के पास ले जाता है और फिर नायरा की लिस्ट वहीं पर छूट जाती है। तभी नायरा आती है और देखती है कि नायरा उस लिस्ट को उठाती है और कहती है कि ये तो मेरी लिस्ट है, पर यहाँ पर कैसे। तभी नायरा नैतिक और गायू को साथ में जाते हुए देखती है और कुछ परेशान हो जाती है। और इधर हम देखते हैं कि सब आरती कर रहे होते हैं, akshara सबको आरती दे रही होती है। और फिर राज बन्ना जो है वो कहता है कि गायू बेटा तुम्हारा पैर कैसा है। गायू कहती है कि नाना जी मेरा पैर बिल्कुल ठीक है। तभी रश्मि कहती है कि बाबू जी दादा तुरंत डॉक्टर के पास ले गए थे और दवाई दिला दी थी, इसलिए अब दर्द भी नहीं है और ना ही सूजन है। तभी गायू कहती है कि मुझे तो इतनी चोट भी नहीं लगी थी, मामा जी तो ऐसे ही परेशान हो गए हैं। तभी रश्मि कहती है कि मामा जी तुमसे प्यार करते हैं इसलिए वह परेशान हो गए थे। तभी देवयानी पूछती है कि रश्मि तुम कब तक आओगी। तभी रश्मि कहती है कि दीदी कब आएंगी, तब उनके साथ ही मैं पूजा कर लूँगी। तभी भाभी माँ कहती है कि मुझे नहीं लगता कि वह आएगी, शायद वह नाराज़ है अभी तक। तभी रश्मि कहती है कि पर वह बात तो वहीं पर ख़त्म हो गई थी ना। तभी akshara बताती है कि हाँ रश्मि वह बात तो वहीं पर ख़त्म हो गई थी, लेकिन कल कुछ और गलतफहमी हो गई थी। तभी भाभी माँ कहती हैं कि मैं बात करती हूँ उससे, वो मान गई तो ठीक है, पर नहीं मानी तो क्या ही कर सकते हैं। तभी इधर देखते हैं कि नैतिक नायरा से कहता है कि नायरा सॉरी बेटा, मैं तुम्हारा सामान नहीं ला पाया क्योंकि तुम्हारी लिस्ट खो गई थी, आज फिर से मुझे लिस्ट बना कर दो, आज मैं पक्का से तुम्हारा सारा सामान ले आऊँगा। तभी नायरा कहती है कि नहीं पापा इसकी अब कोई ज़रूरत नहीं है। और फिर नैतिक गायू मिष्टी और नायरा को स्कूल छोड़ने के लिए चला जाता है। और फिर इधर हम देखते हैं कि नक्श akshara से कहता है कि आज मैंने एक दुकान देखी है जो हमारे ही कॉलेज के पास ही, वहाँ पर आप पापा के बर्थडे के लिए गिफ्ट ले सकती हैं, बहुत ही अच्छा मिलता है। तभी akshara मना कर देती है कि नहीं डोकू अभी मेरा मन नहीं है, पहले मुझे नंदिनी दीदी को मनाना है। तभी इधर नक्श कहता है कि वह भी हो जाएगा मम्मा, पर आप मेरे साथ चलिए तो देखिए वह शॉप ना बहुत ही अच्छी है। तभी akshara कहती है कि ठीक है मैं आ जाऊंगी। तभी इधर नक्श यश को फ़ोन करता है और कहता है कि यश तुम रेडी हो ना। और इधर हम देखते हैं कि एक तरफ नंदिनी यश का वेट कर रही होती है और दूसरी तरफ akshara नक्श का वेट कर रही होती है। सोच रही होती है कि ये डुग्गू मुझे यहीं पर तो बुलाया था, पर यहाँ पर तो मुझे कोई दुकान दिख नहीं रही है, कहाँ पर रह गया ये लड़का। तभी इधर देखते हैं कि उन दोनों के बीच में जो गाड़ी होती है वो गाड़ी वहाँ से हट जाती है और तभी नंदिनी और akshara एक दूसरे को देखती हैं और तभी नंदिनी वहाँ से जाने लगती है। akshara नंदिनी से कुछ कहने वाली होती है, तभी एक लेडी वहाँ पर आती है और कहती है कि रुकिए बहन जी, आप कहाँ जा रही है? हमारा सामान चोरी करके कहाँ जा रही हैं? तभी नंदिनी कहती है कि ये आप क्या कह रही हैं, यह तो मेरा सामान है। तभी नंदिनी दिखाने लगती है, फिर देखती है कि ये तो सच में उसका सामान नहीं है। तभी नंदिनी कुछ कहने वाली होती है, तभी वो लेडी कहती है कि मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ तुम लोगों को, देखने में सीधी सादी भोले भाले होते हैं और सामान चुरा कर चले जाते हो। तभी इधर akshara आती है और कहती है कि एक्सक्यूज़ मी, आप यह सब क्या बोलने जा रही हैं, एक मिनट उनकी बात तो सुनिए, उन्हें बोलने का मौका तो दीजिए। हो सकता है कि सामान गलती से बदल गया और गलती किसी से भी हो सकती है, आपसे हो सकती है, मुझसे हो सकती है, किसी से भी हो सकती है। तभी वो लेडी कहती हैं कि मैं अच्छे से जानती हूँ मैडम जी, इन जैसी औरतों को आपको हमारे बीच में बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अपना मैटर खुद ही संभाल लूँगी, मैं अभी पुलिस को बुलाती हूँ। तभी akshara गुस्सा करती है और कहती है कि बस बहुत हो गया, आप इतनी देर से कब से क्या बोले जा रही हैं, आप एक बार उनकी बात तो सुनिए, उन्हें अपनी बात कहने का मौका तो दीजिए। हो सकता है कि गलती से एक्सचेंज हो गया हो, लेकिन आप सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। आपको क्या यह चोर लग रही है? अगर यह चोर होती तो पकड़े जाने का इंतज़ार नहीं कर रही होती, वो तो कब का सामान लेकर यहाँ से भाग चुकी होती। तभी वह लेडी कहती है कि हाँ हाँ ठीक है, और वह सामान लेकर चली जाती है। और इधर हम देखते हैं कि वह लेडी नक्श और यश से मिली हुई होती है, नक्श और यश का प्लान होता है। और तभी इधर वह लेडी कहती है कि जिस फैमिली में आप जैसे बच्चे हो उस बच्चों की हेल्प करना तो बहुत ही अच्छी बात है। और फिर वह चली जाती है और इधर यश और नक्श नंदिनी और akshara को देखने लगते हैं। और तभी इधर नंदिनी को उसकी गलती का एहसास होता है कि सॉरी akshara, मैंने भी तो किसी को भी बोलने का मौका ही नहीं दिया और जो भी बात मेरे मन में आई मैंने सब गुस्से में बोल दिया। नंदिनी कहती है कि तुम तो मुझे समझा सकती थी ना akshara, तुम मुझे डांट सकती थी ना, क्यों नहीं मुझे समझाया। तभी akshara कहती है कि मैंने फ़ोन किया था दीदी आपको, पर आपका फ़ोन ऑफ बता रहा था। तभी नंदिनी कहती है तो क्या हुआ, घर आ जाती, झगड़ा कर लेती, मुझे ऐसे चुप रह के तो कुछ नहीं हुआ ना, और कोई ना कोई तो तरीका मिल ही जाता। तभी akshara कहती है कि हाँ दीदी, वही तो समझ नहीं आया और आपने भी इतनी चुप्पी साध ली कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या करें। तभी इधर देखते हैं कि नंदिनी कहती है कि पता नहीं मुझे क्या हो गया था, शायद मैं खुद से ही नाराज़ थी। तभी akshara कहती है कि हमारी नंदिनी दीदी से भला कोई नाराज़ कैसे हो सकता है। और फिर akshara कहती है कि आगे से कोई भी गलतफहमी होना तो बात करके दूर कर लीजिएगा, ऐसे चुप मत रहिएगा। और फिर दोनों एक दूसरे के गले लग जाते हैं और फिर देखते हैं कि दोनों जाने लगते हैं। तभी यश और नक्श आ जाते हैं और तभी यश बताता है कि तुम दोनों यहाँ पर और ये सामान। तभी यश बताता है कि हाँ वो आंटी हम लोगों से ही मिली हुई थी, ये सारा प्लान नक्श का था आप दोनों को मिलाने का। तभी नंदिनी कहती है कि हे भगवान, जिसे मैं इतने दिनों से गलत समझ रही थी वो हमें मिलाने के लिए इतनी मेहनत कर रहा था। तभी नंदिनी नक्श को thank you कहती है। नक्श कहता है कि it's okay बुआ, अब तो आप लोगों की सारी गलतफहमी दूर हो गई ना, और फिर सब ठीक हो जाता है। तभी इधर हम देखते हैं कि नंदिनी राजश्री को कॉल करती है पर कोई कॉल नहीं उठा रहा होता है। तभी यश कहता है कि किसी और के नंबर पर कर लीजिए ना, वर्षा भाभी के, जसमीत भाभी के। तभी नंदिनी कहती है कि नहीं रहने दो, बाद में कर लूँगी, नहीं तो फिर उनके घर चली जाऊँगी। तभी नक्श कहता है कि ठीक है मैं भी चलूँगा आपके साथ। तभी नंदिनी कहती है क्यों, संजू से मिलने के लिए? देखो यश, तुम संजू को पसंद करते हो मैं समझती हूँ, लेकिन तुम्हारी उम्र अभी यह सब करने की नहीं है, अभी तुम पढ़ाई पर ध्यान दो। तभी यश कहता है कि माँ मैं संजू को बहुत पसंद करता हूँ, लेकिन मेरे इससे पढ़ाई या फिर किसी और भी चीज़ पर इसका कोई असर नहीं होने दूंगा। संजू के साथ मैं अपनी पूरी लाइफ बिताना चाहता हूँ, लेकिन उसमें अभी बहुत टाइम है और मैं अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे से समझता हूँ और यह भी जानता हूँ कि मुझे अभी पढ़ना और कुछ बनना है। तभी नंदिनी कहती है कि यह तुम्हारे पापा रोज़ फॉरेन यूनिवर्स के बारे में पता करते रहते हैं। तभी यश कहता है कि क्यों माँ, मैं बाहर पढ़ने के लिए नहीं जाऊँगा। तभी नंदिनी कहती है कि क्यों, पर तुम तो हमेशा ही से यही चाहते थे। तभी यश कहता है कि हाँ माँ, मैं हमेशा से चाहता था, लेकिन अब नहीं चाहता, क्योंकि मुझे पहले पता नहीं था ना कि इंडिया में भी एक से एक अच्छे से अच्छे कॉलेज है, बाहर से लोग आकर यहाँ पर पढ़ते हैं। तभी इधर हम देखते हैं कि गायू और नायरा डांस की प्रैक्टिस कर रही होती है। तभी नायरा गुस्से से गायू को देखती है और तभी इधर देखते हैं कि akshara आ जाती है और कहती है कि क्या हुआ, तुम ऐसे क्यों देख रही हो। तभी नायरा घबरा जाती है, कहती है कि मॉम आपने तो मुझे डरा ही दिया। तभी akshara कहती है कि तुम्हारी प्रैक्टिस कैसी चल रही है। तभी नायरा कहती है कि प्रैक्टिस तो बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन आप कंपटीशन वाले दिन ही देखिएगा, पापा को आप पहले ही बता दीजिएगा कि उस दिन वह बिल्कुल फ्री रहे, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि वह मुझे ड्रॉप करे और मेरे लिए टिफ़िन भी बनाए। तभी akshara कहती है कि हे भगवान, इतनी सारी फरमाइशें हैं उनकी प्रिंसेस की, ठीक है मैं महाराज को बता दूंगी कि उनकी प्रिंसेस की इतनी सारी फरमाइशें हैं, बाकी वह जाने और तुम जानो। तभी नायरा कहती है कि महाराज तो ठीक है, लेकिन राजकुमार का क्या हुआ, मेरा मतलब है कि भाई कहाँ पर है, वो आजकल तो प्राइम मिनिस्टर से भी ज़्यादा बिजी रहने लगे हैं। तभी नायरा चली जाती है और इधर देवयानी आती है और कहती है कि akshara कहाँ रह गई थी तुम, बहुत देर लग गई। और भाभी माँ भी आ जाती है। हाँ तभी akshara कहती है कि हाँ भाभी माँ देर लग गई, लेकिन काम भी बहुत ही अच्छा हुआ है। तभी देवयानी कहती है कि अच्छा मिला क्या है दिखाओ। तभी akshara कहती है कि दिखाने लायक नहीं है छोटी माँ, बताने लायक है, मुझे दीदी मिली थी वहाँ और उनसे वह सारी गलतफहमी भी दूर हो गई और सारी बातें भी क्लियर हो गई। तभी यह सुनकर सब बहुत खुश हो जाते हैं। भाभी माँ कहती हैं कि अरे वाह, यह चमत्कार कैसे हुआ। तभी akshara कहती है कि चमत्कार नहीं भाभी माँ, करामत है डुग्गू और यश की। तभी भाभी माँ कहती है मेरा लल्ला है ही जादूगर, सच्ची जब सब उम्मीद हार जाते हैं तब लल्ला आकर उन्हें ठीक कर देता है। तभी देवयानी कहती है कि हाँ भाभी माँ, बाकी सबको वह खुश रखता है, बस naitik को ही परेशान करता है। तभी akshara कहती है कि वह भी कम थोड़ी है छोटी माँ, जब देखो तब उसके पीछे पड़े रहते हैं, वह कुछ करे या ना करे पर वह ज़रूर परेशान हो जाते हैं। तभी भाभी माँ कहती हैं कि देखना बहू, मुन्ना को एक दिन उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा तोहफा मेरा लल्ला ही देगा। तभी देवयानी कहती है कि हाँ भाभी माँ, हमारे सारे बच्चे बहुत ही मेहनती है। तभी akshara कहती है कि हाँ, जैसे यह दोनों ना जाने कब से प्रैक्टिस कर रही हैं, उन्हें देखकर माँ की याद आ गई, माँ को भी डांस का कितना शौक था ना भाभी माँ। तभी भाभी माँ बताती हैं कि हाँ, एक मौका नहीं छोड़ती थी छोटी दुल्हन डांस करने का, उसको देख देख के तो मैं भी सीख गई डांस करना। तभी देवयानी कहती है कि सब सीख गए पर एक मैं ही हूँ जिसको डांस नहीं आता, स्कूल में तो टीचर से बहुत डांट पड़ती थी। तभी इधर देखते हैं कि akshara देखती है कि नायरा गायू को ऐसे क्यों देख रही है और फिर इधर हम देखते हैं कि जसमीत नन्नू को डांटती है कि सारी स्पेलिंग तुमने फिर से गलत लिखा है और फिर नन्नू जो है वह बहुत ही ज़्यादा रोने लगता है और फिर जसमीत जो है वो और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है कि चुप हो जा, बिल्कुल चुप हो जा, ऐसा भी किसी ने कुछ नहीं कहा कि तुझे इतना रो रहा है, रोना बंद कर नहीं तो तुझे मार पड़ेगी। और फिर इधर राजश्री और बाकी सब वह जसमीत को रोकने लगते हैं कि बस करो जसमीत, वह अभी छोटा है, पढ़ लेगा, कितना डांटोगी, बस भी करो। तभी जसमीत कहती है कि हाय हाय बड़ी माँ, इतनी स्पेलिंग इसने गलत की है, जब अभी से यह हाल है तो आगे जाकर यह क्या करेगा। तभी नानी कहती है कि अभी रहने दे, बाद में कर लेगा। तभी नानी नन्नू से पूछती है कि नन्नू तू बाद में करेगा ना? तभी नन्नू कहता है कि हाँ ठीक है मैं करूँगा। और फिर जसमीत जो है वो गुस्सा होकर चली जाती है और इधर राजश्री नन्नू को आकर चुप कराती है कि नन्नू चुप हो जा, माँ की बातें सुनते हैं ना, माँ की बात तो का कहना मानते हैं ना। और इधर हम देखते हैं कि नक्श अपने कृष्णा की तैयारियों में लगा होता है। नक्श तभी इधर देखते हैं कि नक्श बोर्ड लगवा रहा होता है, मन ही मन कहता है कि आपका बर्थडे गिफ्ट पापा तैयार है, आपका कृष्णा तैयार है। और फिर इधर हम देखते हैं कि नैतिक अंधेरे में बैठकर लैपटॉप पर काम कर रहे होते हैं। तभी akshara आती है और कहती है कि नैतिक आप क्या कर रहे हैं, आपको अपनी आंखें ख़राब करनी है क्या? आपसे कितनी बार कहा है अंधेरे में बैठकर काम मत किया करिए, आप अंधेरे में काम क्यों करते हैं? तभी नैतिक akshara से कहता है कि akshara नक्श कहाँ है? तभी akshara कहती है आपको बस जब देखो तब नक्श के ही बारे में पूछते रहते हैं कि नक्श कहाँ है, वह पढ़ रहा है कि गेम खेल रहा है। तभी नैतिक कहते हैं कि और किससे पूछूं, उसका फ़ोन तो सुबह से ही स्विच ऑफ बता रहा है। तभी akshara कहती है कि अच्छा नैतिक आपने एक बात नोटिस किया है, नायरा डांस कंपटीशन को लेकर कुछ ज़्यादा ही परेशान है, अजीब बिहेवियर कर रही है। तभी नैतिक कहते हैं कि हाँ शायद इसलिए मैंने उसका मनपसंद पास्ता बनाया पर उसने खाया ही नहीं। तभी akshara कहती है कि हम लोगों ने कहीं बहुत ज़्यादा दबाव तो नहीं डाल दिया उस पर। तभी नैतिक कहते हैं कि नहीं नहीं akshara, हमने कहाँ उस पर दबाव डाला है और गायू तो है ही ना, उसने तो उसके बाद ही स्कूल ज्वाइन किया था। तब akshara कहती है हाँ वह सब तो ठीक है नैतिक, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे बहुत ही अजीब लग रहा है कि नायरा कुछ अजीब बिहेवियर कर रही है। तभी इधर हम देखते हैं नैतिक akshara के साथ रोमांस करने लगते हैं। तभी akshara कहती है कि नैतिक क्या कर रहे हैं आप, हटिए कोई आ जाएगा। तभी नैतिक कहते हैं कि akshara आपने फिल्मों में देखा होगा कि जैसे फिल्मों की हीरोइन घाघरा चोली पहनकर या फिर कोई और अप्सरा की ड्रेसेस कपड़े पहनकर डांस करती है। तभी akshara कहती है कि बस बस ऐसा बिल्कुल भी सोचिएगा मत, वहीं पर रुक जाइए, खबरदार इसके बारे में कुछ सोचा या फिर कुछ कहा, और सबसे बड़ी बात अपनी उम्र के बारे में तो सोचिए। तभी नैतिक कहते हैं कि अरे ये क्या बात हुई, दिल तो जवान होना चाहिए, और वैसे भी akshara आजकल आप बिल्कुल भी मुझसे प्यार नहीं करती, बिल्कुल भी मेरे लिए कुछ नहीं करती, कोई सरप्राइज़ प्लान नहीं करती, आप मुझे पहले जैसे बिल्कुल प्यार नहीं करती। तभी akshara कहती है कि मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली और आप ऐसा सोचिएगा भी मत। नैतिक कहते हैं कि akshara आप बहुत बदल गई, और फिर नैतिक गुस्से में जाकर बैठ जाते हैं। और इधर हम देखते हैं कि नक्श आता है और कहता है कि बहुत जल्दी पापा को उन्हें उनका कृष्णा वापस देने वाला हूँ। तभी वह नागिन डांस करने लगता है और नैतिक जो है वो खड़ा होकर देखता है। तभी नक्श जो है नैतिक को देखता है और वो घबरा जाता है। तभी नक्श कहता है कि पापा आप जो सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है, मैंने कुछ भी नहीं पिया। इनफैक्ट उस दिन के बाद मैंने कुछ भी नहीं पिया सिवाय कोल्ड ड्रिंक के। तभी नैतिक टाइम देखने लगता है और फिर तभी नक्श कहता है कि ओके पापा मैं जा रहा हूँ पढ़ने के लिए, ओके गुड नाइट कहकर नक्श चला जाता है। और इधर देखते हैं कि नैतिक को किसी का मैसेज आता है और फिर नैतिक बाहर चला जाता है और फिर तभी naitikakshara को आवाज़ देने लगता है कि akshara आप कहाँ हैं, akshara आप कहाँ हैं। तभी naitikakshara को ढूंढता है और तभी इधर देखते हैं कि akshara आती है डांस करते हुए, akshara डांस कर रही होती है और फिर तभी देखते हैं कि naitikakshara को डांस देख करते हुए देखकर बहुत ही खुश हो जाता है। और फिर तभी देखते हैं कि नैतिक भी akshara के साथ डांस करने लगते हैं और फिर यहाँ पर एपिसोड जो है वो ख़त्म हो जाता है। हमारे और एपिसोड के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।